Welcome to RAJAN ITI YouTube channel. इस वीडियो में जानेंगे आईटीओटी आईटीओटी जो पीवीटी है या स्टेट गवर्नमेंट की है। आईटीओटी की बात की जाए, सीआईटीएस आईटीओटी की बात की जाए तो जिन लोग का आईटीओटी में एडमिशन हुआ है तो आईटीओटी में काफ़ी लोग आईटीओटी से रिलेटेड ये जानना चाह रहे थे कि क्या आईटीओटी में भी क्लास डेली जाना होगा, ठीक है। तो हम ये बता दें कि जो आईटीओटी में एडमिशन लिए हैं, जिनका नामांकन आईटीओटी में हुआ है, उनको भी क्लास तो करना है, ठीक है, क्लास तो करना है, सभी को करना है। इसीलिए करना है क्योंकि आपको हम ये बता दें कि आप लोग का जो एग्ज़ाम है, फाइनल एग्ज़ाम जो सीआईटीएस की होगी वो आपकी ऑनलाइन में होगी, ये तो सभी को पता होगा। जो फाइनल एग्ज़ाम होगी सीआईटीएस में वो ऑनलाइन में होगी और आपको सीआईटीएस में ज़्यादा नंबर लाना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको पता होगा कि जब इंस्ट्रक्टर की बहाली, अनुदेशक की बहाली आती है तो लगभग वार जो है नंबर बेसिस से बहाल कर दिए जाते हैं, ठीक है। प्रकृति मान लीजिए कि जो परमानेंट वैकेंसी नहीं होती, इसे तो परमानेंट में भी कहीं-कहीं जो है नंबर बेसिस से बहाली हो जाती है, बाकी जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे बहाली होते हैं आईटीआई कॉलेज इंस्ट्रक्टर के लिए, तो वहाँ पे नंबर बेसिस से बहाली होते हैं। तो वहाँ पे आपकी आईटीआई की मार्क्स और सीआईटीएस की मार्क्स वहाँ पे देखा जाएगा। इसलिए आप लोग अगर आईटीओटी से अगर आप सीआईटीएस कर रहे हैं तो ये चीज़ को आप ध्यान दें कि आप उसमें जो सब्जेक्ट है सीआईटीएस की, मान लीजिए लाइट है, आपकी ट्रेड फिटर है या इलेक्ट्रीशियन है या जो भी है, तो उसमें जो आपकी सब्जेक्ट है वो सारी सब्जेक्ट को आपको अच्छे तरीके से पढ़ना होगा। अगर आप कॉलेज जाके पढ़ते हैं तब भी, अगर आप कहीं प्राइवेट जॉब करते हैं या घर में पढ़ते हैं, कहीं भी पढ़ते हैं, तो आपको हम ये कह दें कि आप सीआईटीएस में ज़्यादा मार्क्स लाने के लिए सीआईटीएस में जो सिलेबस हैं उसको आप अच्छी तरह से ज़रूर पढ़ें, ठीक है। तो काफ़ी लोग ये भी कह रहे थे कि प्राइवेट है आईटीओटी तो उसमें क्लास होगा नहीं होगा, क्लास तो होगा। और एक आपको राइट भी बनता है कि अगर आप आईटीओटी में पैसे दिए हैं तो आपको वहाँ पे पढ़ना है, क्योंकि पैसे वो जो लिए हैं, जो फ़ी आपने पे किए, वो किस क्या चीज़ का फ़ी था, ट्यूशन फ़ी था, ठीक है। ट्यूशन फ़ी उसमें जो पढ़ने की जो फ़ी लगती है वो उसमें जुड़ा हुआ है। तो जो वहाँ पे फ़ी आपको लगना था, जो पैसा लगना था, वो पैसा तो आपका लग गया। अगर एडमिशन हो गया तो आपका पैसा तो लग गया। जब पैसा आपका लग ही गया तो आप अच्छे से पढ़ाई करें, ठीक है। अब यहाँ पे बात आती है कि पढ़ना कहाँ है, जो लोग बाहर रह रहे हैं उनको कहाँ पढ़ना है।
तो हम ये बता दें कि जिस I T O T में आप एडमिशन लिए वहाँ से भी आप संपर्क कर सकते हैं, वहाँ से नोट्स वगैरह ले सकते हैं और वहाँ पे क्लास की सुविधा रहती रहती है, वहाँ जाके भी आप पढ़ सकते हैं। नहीं तो उसकी जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग आप खुद से भी तैयारी करते हैं, कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो लास्ट ऑप्शन है कि मेरे भी क्लासेस चलते हैं ऑनलाइन, तो उसमें भी जुड़ के आप क्लास पढ़ सकते हैं, ठीक है। हमारे जो ऑनलाइन क्लासेस हैं इसमें काफ़ी अच्छी तरीके से सी की फुल कोर्स कराई जाती है, ठीक है। काफ़ी ट्रेड की क्लास जो है POT, principle of teaching, lesson plan and demonstration plan, trade theory, WCS and VCS, ये सारी क्लासेस अवेलेबल है। आप nine zero six zero five eight two eight four two, नब्बे साठ अंठावन अट्ठाईस बयालीस, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। Six P M to seven P M में कॉल भी कर सकते हैं। तो यहाँ से जुड़ के भी आप तैयारी कर सकते हैं सी I T S की फुल कोर्स की, ठीक है। बाकी डिटेल आपको कॉल पे बताया जाएगा। लेकिन आपको मेरा क्लास नहीं, आप चाहें तो आप तैयारी कहीं भी कर सकते हैं। हम ये डाउट ये क्लियर करना चाहेंगे कि आप या तो मेरे क्लास से पढ़ें या तो आप खुद से पढ़ें, जहां भी पढ़ें लेकिन आप अच्छे से पढ़ें, ठीक है। क्योंकि आप सभी को पता होगा कि एग्ज़ाम जो है ऑनलाइन होगी। सी I T S में जो पासिंग मार्क्स रहता है अभी थोड़ा सा कुछ कम किया गया है। पासिंग मार्क्स दो, दो साल पहले जो थी 100 नंबर में 60 नंबर, यानी पासिंग मार्क्स कितना था 60%, यानी 100 नंबर में आपको कितना नंबर लाना होगा, 60 नंबर लाना होगा, ठीक है। अभी थोड़ा बहुत इसमें चेंजिंग किया है, तो ये भी देखें। अच्छा, और खाली पास होना ही नहीं, मेन तो ज़्यादा मार्क्स चाहिए चाहिए। अगर आप पीवीटी प्राइवेट आईटीओटी से अगर आप सी I T S करते हैं या एन एस टी I से करते हैं तो आपको सी I T S में मार्क्स अच्छा आना चाहिए, क्योंकि एक इंस्ट्रक्टर के लिए, एक अनुदेशक के लिए अगर मार्क्स सी I T S में अच्छा नहीं रहेगा तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होगा आपको। अगर आप कोई प्राइवेट I T I में पढ़ाने के लिए जाएंगे तो आपको डेमो क्लास देने से पहले आप वहाँ पे जो आपकी डाटा है, जो आपने कोर्स किए हैं, वहाँ तो आप ऑफिस में जमा करेंगे, तो रिज्यूम जो है तो वहाँ से आपको देखा जाएगा कि आपकी कितने नंबर हैं, कितने परसेंट मार्क्स है। तो अगर अच्छा मार्क्स रहेगा तो आपको जो प्राइवेट आईटीआई है वहाँ भी आप आराम से पढ़ा पाएंगे। और आपको पता होगा कि अब जो भी बहाली आती है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस में, तो वहाँ पे सभी जो बहाली होती है वो नंबर बेसिस होती है, मार्क्स बेसिस होती है। इसलिए आप सी I T S की जो कोर्स है वो पढ़ के करें, ठीक है। और डिग्री लेवे वाला काम है तब तो कोई बात ही नहीं, अगर सी I T S का डिग्री लेना है तब तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। लेकिन हम ये कह दें क्योंकि काफ़ी लोग ने पिछले बार भी सी I T S किए थे, वो भी फाइनल एग्जाम दिए, काफ़ी सारा, कोई एन एस टी I नहीं है जहाँ पे मेरे तरह से जो मेरे जगह मेरे यहाँ से जो तैयारी किए हैं वो, या तो जो मेरे वीडियो वॉच करते हैं वहाँ ना हो, सभी जगह हैं, ठीक है। तो ये एक सभी लोग के लिए, सभी लोग पूछ रहे थे कैसे क्या है, इसी ये सभी के लिए है। आप लोग अच्छे से, अगर आपको I T O T मिला है तो कोई बात नहीं है, आप अच्छे से तैयारी करें, ठीक है। और हमारे चैनल से सी I T S संबंधित और I T I संबंधित जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। इस वीडियो में इतना ही, thank you.